दो दुल्हनों का ऐसा घेरा जो बनेगा agni fera.
ये क्या कर रहे हैं आप? मना किया ना आपको ये बदतमीजी करने से हमसे? समझ में नहीं आ रहा है क्या आपको?
डिस्कशन के लिए गन लगाकर नहीं ले जाया जाता। तुम दोनों जेल जाओगे।
भलभलाओ मत, कहा कि तुम पहले से हमारे हिट लिस्ट।
अरे हमें तो ऐसा लगता है विकराल सिंह ने तुमको भी खरीद लिया। कितने में बिके हो?
उतना ही बोलो जितनी तुम्हारी औकात है।
तुम्हारा पता प्रॉब्लम क्या है कि तुम्हें सब ना अपने साइडे में चाहिए। भाई मामला क्या है, क्या चल रहा है ये सब?
रागिनी तुम
का कर लोगी?
तुम तो किसी पे उंगली ना ही उठाओ तो बेहतर है। दूसरे के होने वाले पति पे तुमने बंदूक तान के शादी की है।
ससुरा।
वो क्या है ना, मेरा आज उपवास है।
कैसा उपवास भाई?
क्या है ना बाबूजी, वो माँ कहती है कि शादीशुदा जोड़े के लिए ये नाग पंचमी का जो व्रत है ना, बहुत मायने रखता है।
हमारे उपवास को तुम जो चाहे समझो, लेकिन हम ये विशु जी के लिए कर रहे हैं। हमारा चाहे जैसा भी रिश्ता हो, लेकिन इसी रिश्ते की वजह से विशु जी की ये हालत हुई है।
एक दिन का उपवास में कोनो दिक्कत है का?
नहीं नहीं बाबूजी।
कहिए किसका टिकट काटना है?
वो लड़की।
गलती नहीं होनी चाहिए।
तुम लोग अपना काम कर देना।
हम पे काहे गिर रहा है बे? गिरना है ना तो भगवान के चरणों में जाके गिर।
भोले बाबा, हमारा बहू बेटा का ना पूजा स्वीकार करना है। अरे कोनो ऐसा चमत्कार कर दो कि वो दोनों है ना एक हो जाए, उनका प्रेम अटूट रहे। भोले बाबा बस दोनों का घर बसा दो। अरे क्या कर रही हो?
वो आज नाग पंचमी है।
तो
मतलब कुछ नहीं, हम ही पूछ रहे थे कि तुम भगवान से क्या मांग रही हो। चाहे कुछ हो मांग रही हो, बाकी ई क्लियर कर दो कि कौन सा बेटा के लिए मांग रही हो।
देखो दुलरिया, हमको भगवान का मामला में ना ये सब मजाक पसंद नहीं है। हाँ कह रहे हैं।
हेलो, हम कितना ना काम का बात कर रहे हैं, तुमको ये मजाक लग रहा है।
एगो बात बताओ फुआ, तुम दिन रात भगवान से मान मनौती करते रहती हो, क्या मांगती हो अपने बेटा बहू के लिए ना? ये ना कि तुम्हारे बेटा बहू खुश रहें, साथ रहें, है कि नहीं? बाकी कौन नजदीक आ रहा है एक दूसरा के? ये सृष्टि भौजी या बीसू बाबू कितना नजदीक आ गए हैं पहले से। आप दूसरा तरफ देखो, अनुराग बाबू आप बड़की भौजी को, लोग तो दूरे न हो रहा है एक दूसरा से।
ये बात तो तुम एकदम सही है कह रहे हो दुलरिया। हम भोले बाबा से ना फिर से प्रार्थना कर लेते हैं, वो भी नाम लेकर। अरे भोले बाबा, हमारे अनुराग और रागिनी को एक कर देना और बीसों की जिंदगी से ना इस सृष्टि को अलग कर देना है। अब देखो हम एकदम सही है नाम लेकर बोल रहे हैं, अब आप एकदम सही है कर देना सब कुछ है। अब ठीक।
एकदम ही क्लियर तुम इस बार कर दी हो। अब ठीक है।
विशु जी,
सृष्टि रुको तो।
मिश्रा जी हट जाइए आप।
क्या कर रही हो?
रे हम पे काहे गिर रहा है बे? गिरना है ना तो भगवान के चरणों में जाके गिर।
विशु जी, आपका घर आ गया है।
विशु जी चलिए आइए।
सृष्टि जी, आप हमारे साथ घर नहीं चलेंगी?
आप सारी बातें जानते हैं ना, फिर ऐसा क्यों कह रहे हैं जिसके जवाब में हमें ना बोलना पड़े?
सृष्टि जी, हमको पता है आप बहुत बिजी हैं, आप हमसे रोज रोज नहीं मिल सकती, लेकिन सृष्टि जी, क्या आप हमारी एक रिक्वेस्ट मानेंगी?
बताइए।
प्लीज मना मत कीजिएगा। हम ना आपसे ना हर रोज बात करना चाहते हैं, दिन में एक बार, वो भी सिर्फ 2 मिनट के लिए। सृष्टि जी, वो क्या है ना कि हम आपसे दिन में एक बार बात कर लेते हैं ना, तो हमारा सारा दिन अच्छा जाता है।
ससुरा भूख लगने पर ना ये दाल चावल पे एकदम 56 भोग की तरह लगता है। बहुत भूख लग रहा है हमें।
मजा आ गया।
अरे खाना खा रही हो, खाने से दुश्मनी निकाल रही हो। ऐसे खाओगी ना तो बदहज़मी हो जाएगी।
खाने से हमें कुछ होना हो, लेकिन जो आप हमारे खाने पे नजर लगा रहे हैं ना, उससे जरूर कुछ गड़बड़ आ जाएगा। अरे अम्मा जी, खाना लाइए ना अपने प्यारे दामाद जी के लिए।
अरे खाने वाने पे कौन नजर लगाएगा, मेरी नजर तो तुम पे।
अरे दामाद बाबू, ये लेटर है, सील को लगता आपके लिए आया है।
एक सेकंड बाबूजी, ये तो मेरा वर्क ऑर्डर है, मतलब अब मैं काम शुरू कर सकता हूँ। मेरा कॉन्ट्रैक्ट अप्रूव हो गया।
हम उस शेखर को समझाने आए हैं कि वो मुकदमा है ना, उसको वापस ले ले, नहीं तो उसके मुकदमे को लड़ने के लिए ना कोई वकील नहीं बचेगा।
तुम्हें केस छोड़ने की कोई जरूरत नहीं है, और जिस रिश्ते की तुम बात कर रहे हो, अगर उस रिश्ते को हम रिश्ता नहीं मानते तो तुम्हें उसे निभाने की कोई जरूरत नहीं है।
दामाद बाबू ना निशाना लगाने में बिल्कुल ही आपके जैसा है।
तू जे छिछोरे कपड़े पहन के घूमेगी, तू भूल गई कि तू हमारी बहू है। जाके मार के आ जे फिराक उस नागिन के मुंह पे।
मम्मी जी,
मैंने अपनी आंखों से उसे देखा कि वो एक ड्रेस रणबीर को दे रही थी और कह रही थी कि इसको सुमन को जरूर पहनाना।
क्या बात है सुमन, तुमने वो ड्रेस क्यों नहीं पहनी? हम सब यहाँ वेट कर रहे हैं तुम्हें उस ड्रेस में देखने के लिए।
हेलो, तुम्हारी प्यारी सी वैष्णवी को ना कुछ नहीं, बदले में तुम्हें एक छोटी सी शर्त माननी होगी। चिराग को यहाँ ले आओ और अपनी प्यारी सी वैष्णवी को ले जाओ, वरना।
ये सब इसीलिए हो रहा है क्योंकि तुम एक निहायत ही घटिया कैरेक्टर के इंसान हो। अभी shame on you.
Meera, mind your language यार, नहीं तो वरना।
वरना क्या मारोगे मुझे? मारोगे?
मुझे समझ में नहीं आ रहा है। एक सारा घर चाह रहा है कि अभी और मीरा के बीच में झगड़ा हो, और अब जब झगड़ा हो रहा है तो प्लीज उन्हें थोड़ा सा वक्त दीजिए।
मैं समझ सकता हूँ कि ये बात आपके लिए कड़वे सच की तरह है। मेरे ख्याल से अभिषेक जी को उस लड़की के साथ ज्यादा
अच्छा, तो शर्ली के साथ देखा इसने?
हाँ मीरा।
अभी let's end all this.
But
काहे तकलीफ की आपने दूध वूध की, अब नहीं भी पीते तो चलता ना।
आपको दूध पीना पड़ेगा, इतने प्यार से बना के लेके आया हूँ, दूध तो पीना पड़ेगा आपको।
आज पहली बार एहसास हुआ कि भले ये दिखने में कमीने हैं लेकिन दिल के बहुत साफ है।
तुमने नींद की गोलियां मिला दी है ना?
हाँ मिला भी दी और गोल भी दी है।
आपको दिमाग खराब हो गया होगा जो तिवारी भैया के घर को खुदवा रहे तुम हमसे।
अगर माल चाहिए तो चुप करके खुदाई कर बस।
भैया जी कब तक खोदनो है?
खोदने की लिमिट नहीं है, बस खोदते जाओ खोदते जाओ।
बड़ो तेरे लिए।
यो की है लकी जी?
खोल के देख ले।
यो मेरे लिए लकी जी?
हाँ बड़ो, थारे वास्ते, क्योंकि थारे ब्याह का कार्ड कभी छपा ना था ना, और थारी हमेशा बचपन से ख्वाहिश थी कि थारे ब्याह का कार्ड छपे, तो इसलिए ये तेरे लिए।
ये कान्हा बार बार अपनी मृत्यु से बचता आया है तू, आज नहीं।
कान्हा! भैया, मैं आया भैया।
हम वहीं जा रहे हैं जहाँ से तिवारी सर गायब हुए थे।
मामा, हम भी आपके साथ चले।
हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ आप लोग नहीं आ सकते।
हमें एक बार लेके तो चलिए, हम भी आपकी मदद कर सकते हैं।
यदि पौलमी का उस स्थान पर पहुंच गई तो उसे सत्य ज्ञात हो जाएगा, क्योंकि उसे भी असुरी शक्तियां प्राप्त हैं। हमें शीघ्र ही कुछ करना होगा।
इस कॉन्ट्रैक्ट में साफ साफ लिखा है कि मैं यानी कि राज बाजवा तेरी बहन सिमरन की याददाश्त वापस लाने में तेरी मदद करूंगा और बदले में तू मुझे और मेरे परिवार को छोड़कर हमसे दूर चली जाएगी। तेरा मेरा रिश्ता खत्म।